Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इंग्लिश सीखने का। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रहा है कि क्या कोई उसे समझा नहीं सकता। इसे इंग्लिश में बोलेंगे can no one make him understand. Can no one make him understand. क्या कोई उसे समझा नहीं सकता। Can no one make him understand. तो इसकी बात सुनकर ही कह रहा है कि मैं तुम्हें ज़बान देता हूँ वो ऐसा कुछ फिर से नहीं करेगा। You have my word he won't do such a thing again. You have my word he won't do such a thing again. कह रहा है कि मैं तुम्हें ज़बान देता हूँ वो ऐसा कुछ फिर से नहीं करेगा। You have my word he won't do such a thing again. ये वही लोग हैं जिन्होंने मुझे मारा था। ये कह रहा है कि they are the same guys who beat me up. They are the same guys who beat me up. कह रहा है कि ये वही लोग हैं जिन्होंने मुझे मारा था। They are the same guys who beat me up. सवाल मत करो, बस जैसा कहता हूँ वैसा करो। Don't ask question, just do what I say. Don't ask question, just do what I say. कह रहा है कि सवाल मत करो, जैसा कहता हूँ वैसा करो। Don't ask question, just do what I say. तुम जानते हो मैं हिंसा से कितनी नफरत करता हूँ। You know how much I hate violence. You know how much I hate violence. कह रहा है कि तुम जानते हो मैं हिंसा से कितनी नफरत करता हूँ। You know how much I hate violence. लेकिन इन लोगों को सबक सिखाने की ज़रूरत है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे but these people need to be taught a lesson. But these people need to be taught a lesson. कह रहा है कि लेकिन इन लोगों को सबक सिखाने की ज़रूरत है। But these people need to be taught a lesson. कह रहा है कि जो करना है मैं करूँगा। I will do what has to be done. I will do what has to be done. कह रहा है कि जो करना है मैं करूँगा। I will do what has to be done. जो उसने किया उसे नहीं करना चाहिए था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे he shouldn't have done what he did. He shouldn't have done what he did. कह रहा है कि जो उसने किया उसे नहीं करना चाहिए था। He shouldn't have done what he did. उसकी तरफ से मैं माफ़ी मांगता हूँ। I apologise on behalf of him. I apologise on behalf of him. कह रहा है कि उसकी तरफ से माफ़ी मैं मांगता हूँ। I apologise on behalf of him. मैं सच में शर्मिंदा हूँ। ये काफ़ी यूजफुल सेंटेंस है फ्रेंड। ये कह रहा है कि मैं सच में शर्मिंदा हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I am truly embarrassed. I am truly embarrassed यानी मैं सच में शर्मिंदा हूँ। I am truly embarrassed. जो मैंने तुमसे कहा किसी से मत बताना। इसे इंग्लिश में बोलेंगे tell no one what I have told you. Tell no one what I have told you यानी जो मैंने तुमसे कहा किसी से मत बताना। Tell no one What I have told you. क्या मुझे थोड़ा और पानी मिल सकता है? सो फ्रेंड जब भी हम इस तरीके से बोलते हैं क्या मुझे थोड़ा और पानी मिल सकता है, इंग्लिश में बोलेंगे can I get some more water, can I get some more water. क्या मुझे थोड़ा और पानी मिल सकता है, can I get some more water. ऐसा लगता है जो तुम चाहते थे तुम्हें मिल गया। इसे इंग्लिश में बोलेंगे it looks like you got what you wanted, it looks like you got what you wanted, यानी ऐसा लगता है जो तुम चाहते थे तुम्हें मिल गया। It looks like you got what you wanted. मैंने इतना खुश तुम्हें पहले कभी नहीं देखा। I have never seen you so happy before, I have never seen you so happy before, यानी मैंने इतना खुश तुम्हें पहले कभी नहीं देखा। I have never seen you so happy before. अगर पिटना नहीं चाहते तो निकल ले। सो फ्रेंड्स यहाँ पर ये इसके काम में दखलंदाजी डाल रहा है, तो ये विलन है, कह रहा है कि अगर पिटना नहीं चाहता तो निकल ले। इसे इंग्लिश में बोलेंगे if you don't want to get beaten up then leave, if you don't want to get beaten up then leave. तो इसे धमकी दे रहा है कि अगर पिटना नहीं चाहता तो निकल ले। If you don't want to get beaten up then leave. अगर तुम ऐसा कर सकते हो तो कोई और क्यों नहीं। इसे इंग्लिश में बोलेंगे if you can do it why can no one else, if you can do it why can no one else. कह रहा है कि अगर तुम ऐसा कर सकते हो तो कोई और क्यों नहीं। If you can do it why can no one else. क्या आजकल किसी पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता? इसे इंग्लिश में बोलेंगे can no one be trusted these days, can no one be trusted these days. क्या आजकल किसी पर भरोसा नहीं किया जा सकता? Can no one be trusted these days. वो कल रात टॉम के साथ गई थी और अभी तक वापस नहीं आई। इसे इंग्लिश में बोलेंगे she left yesterday with Tom and hasn't come back yet. तो किसी लड़की के बारे में कह रहे हैं कि she left yesterday with Tom and hasn't come back yet. वो कल रात टॉम के साथ गई थी और अभी तक वापस नहीं आई। She left yesterday with Tom and hasn't come back yet. तो इसकी बात सुनकर ये कह रहा है कि मुझे लगता है वो किसी तरह की मुसीबत में है। I think she is in some kind of trouble, I think she is in some kind of trouble, यानी मुझे लगता है वो किसी तरह की मुसीबत में है। काश मैं उनके साथ गया होता। I wish I had gone with them, I wish I had gone with them. कह रहा है कि काश मैं उनके साथ गया होता। I wish I had gone with them. तुमने सालों पहले मुझसे एक वादा किया था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you made me a promise years ago, you made me a promise years ago, यानी सालों पहले तुमने मुझसे एक वादा किया था। You made me a promise years ago, और तुमने अब वो तोड़ दिया। And now you have broken it, and now you have broken it, और अब तुमने ये तोड़ दिया। And now you have broken it. अब मैं तुम्हें इतनी आसानी से माफ़ नहीं करने वाली। Now I am not gonna forgive you so easily, now I am not gonna forgive you so easily. अब मैं तुम्हें इतनी आसानी से माफ़ नहीं करने वाली। Now I am not gonna forgive you so ईजिली। तुम्हारी बात पर अब कोई विश्वास नहीं करता। No one believes what you say any more. No one believes what you say any more, यानी तुम्हारी बात पर अब कोई विश्वास नहीं करता। No one believes what you say any more. इसके सच होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर ये इससे पूछताछ कर रहा है किसी बात पे कि क्या ये सच है या नहीं है। तो जब हमें इस तरीके से बोलना हो किसी की बात पे कि इसके सच होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसे इंग्लिश में बोलेंगे whether it's true or not doesn't matter. Whether it's true or not doesn't matter. कह रही है कि इसके सच होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Whether it it's true or not doesn't matter. तुम्हें पता है अकेले रहने का सबसे बड़ा फायदा क्या है? सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये किसी से कह रहा है कि you know what is the best thing is about being alone. You know what is the best thing is about being alone. तुम्हें पता है अकेले रहने का सबसे बड़ा फायदा क्या है? You know what is the best thing is about being alone. पता नहीं क्योंकि मैं कभी अकेली नहीं रही। I don't know because I have never been alone. I don't know because I have never been alone. कह रही है पता नहीं क्योंकि मैं कभी अकेली नहीं रही। I don't know because I have never been alone. So friends, आज की वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना आपको आज की वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है इसी तरह की वीडियोस बनाने की। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो, इसी तरीके से इंग्लिश सीखना चाहते हो, अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हो, डेली प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियोज़ हम रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, ज़रूर बताना आपको आज की वीडियो कैसी लगी and thank you so much for watching this video friends.